Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर ट्रेंडिंग pathani suit बनाना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने कपड़ा लिया है और एक कपड़ा हमारा चार मीटर है, क्योंकि इसमें हम अफगानी सलवार भी बनाएंगे। तो पहले हम यहाँ पर सूट की कटिंग करेंगे। तो कपड़े को हमें अच्छे से फोल्ड करके बिछा लेना है। यहाँ पर आगे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो कपड़े को हमने फोल्ड कर लिया है। तो अब हम यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन छोड़ के यहाँ पर सूट की लंबाई नापेंगे। तो लंबाई हम यहाँ पर रखेंगे इकतीस इंच और एक इंच का मार्जिन लेंगे तो बत्तीस इंच पर हमें निशान लगाना है। एक इंच का मार्जिन हम नीचे फोल्ड करने के लिए लेंगे और यहाँ पर हम शर्ट कॉलर बनाएंगे। तो शोल्डर की चौड़ाई हमारी तेरह इंच है, तेरह को आधा करेंगे तो साढ़े छः इंच पर निशान लगा देंगे। और यहाँ पर आर्मोल की लंबाई भी छः इंच रखेंगे। फिर हम यहाँ पर एक इंच पर आर्मोल की गुलाई करेंगे। और सीने की चौड़ाई हमारी सत्रह इंच है तो सत्रह को आधा करेंगे तो साढ़े आठ इंच पर निशान लगा देंगे। अब हम यहाँ पर इंची टेप को इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर हम तेरह इंच पर लगाएंगे निशान हिप के लिए और साढ़े छः इंच पर लगाएंगे कमर के लिए। तो हिप की चौड़ाई भी हमारी सत्रह इंच है तो सत्रह को आधा करेंगे तो साढ़े आठ इंच पर निशान लगा देंगे। और कमर की चौड़ाई हमारी पंद्रह इंच है तो पंद्रह को आधा करेंगे तो साढ़े सात इंच पर निशान लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर तीनों निशान को मिला देंगे और यहाँ पर हमें दो इंच का मार्जिन लेना है तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। अब हम यहाँ पर नीचे की तरफ आधा इंच का मार्जिन लेंगे तो इस तरह से हमें सीधी लाइन खींच देनी है और नीचे का दामन हम गुलाई में रखेंगे तो इसीलिए यहाँ पर हमें दो इंच पर निशान लगाना है और यहाँ पर गुलाई कर देंगे। तो हमने देखिए इस तरह से निशान को लगा दिया है। तो अब हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना और आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि हमने किस तरह से pathani suit ki cutting करी है। तो हमने यहाँ पर आगे वाले पल्ले की कटिंग कर ली है। तो अब हम यहाँ पर फिर से कपड़े को इस तरह से फोल्ड करेंगे और पीछे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो हमने यहाँ पर कपड़े को बिछा लिया है। तो अब हम यहाँ पर इसके ऊपर आगे वाले पल्ले को रखेंगे। आगे वाले पल्ले को हम यहाँ पर दो इंच नीचे बढ़ा के रखेंगे।
तो हमने यहाँ पर पल्ले को रख लिया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं।
तो अब
हम यहाँ पर क्या करेंगे, निशान लगाएंगे। तो पीछे वाले पल्ले को हमें दो इंच ज़्यादा रखना है, तो यहाँ पर निशान लगा देंगे। और यहाँ पर हमारी शोल्डर की चौड़ाई साढ़े छः इंच है, तो साढ़े छः इंच पर हमें निशान लगाना है। यहाँ पर डेढ़ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए आर्मोल की गुलाई करेंगे और साइड में हमें सेम निशान लगा देना है। और यहाँ पर गले की चौड़ाई ढाई इंच रखेंगे तो यहाँ पर निशान लगा देंगे और आधा इंच पर गले की गुलाई करेंगे। और यहाँ पर हमें आधा इंच शोल्डर डाउन कर देने हैं, तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। अब हम यहाँ पर आगे वाले गले का निशान लगाएंगे। तो चौड़ाई में हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है और लंबाई में तीन इंच पर निशान लगाएंगे। फिर इस तरह से गले की गुलाई करेंगे। और यहाँ पर भी हमें आधा इंच शोल्डर डाउन कर देने हैं, तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। और नीचे की तरफ हमें सेम निशान लगा देना है। तो हमने निशान लगा दिया है। तो अब हम यहाँ पर इस तरह से एक बराबर कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने कटिंग कर लिया है। जो हमने दो इंच का मार्जिन लिया है तो वो कुछ आगे की तरफ आ जाएगा। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, पीछे वाले पल्ले को हटा देंगे और आगे वाले पल्ले को दोबारा से फोल्ड करेंगे। और यहाँ पर हमें पॉकेट का निशान लगा देना है। तो यहाँ से हमें दो इंच पर निशान लगाना है और लंबाई हमारी पाँच इंच रहेगी। अब हम यहाँ पर तीन इंच पर निशान लगाएंगे और इस साइड में भी हम यहाँ पर तीन इंच पर निशान लगाएंगे। फिर इस तरह से बॉक्स बनाएंगे और यहाँ पर हमें कुछ इस तरह से गुलाई कर देना है। तो आप लोग देख सकते हैं कि हम किस तरह से पॉकेट का निशान लगाती हूँ। तो अब हम यहाँ पर इसी निशान से कटिंग करेंगे। साइड में हमें दो पॉकेट लगानी है। तो यहाँ पर मैंने कटिंग कर लिया है। तो अब हम यहाँ पर बाजू की कटिंग करेंगे। तो कपड़ा हमारा एक बार फोल्ड है, फिर हम यहाँ पर इसको दोबारा से फोल्ड करेंगे। तो अब हम यहाँ पर एक सीधी लाइन खींचेंगे।
और यहाँ पर हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और इस तरह से बाजू की गुलाई करेंगे। और बाजू की चौड़ाई हम यहाँ पर आठ इंच रखेंगे। तो यहाँ पर निशान लगाएंगे और दो इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। अब हम यहाँ पर बाजू की लंबाई नापेंगे तो लंबाई हमारी सोलह इंच है, आधा इंच का मार्जिन लेंगे तो साढ़े सोलह इंच पर निशान लगा देंगे। और यहाँ पर भी आधा इंच का मार्जिन लेंगे। इसमें हम अलग से लेस लगाएंगे। तो बाजू की चौड़ाई हम यहाँ पर साढ़े चार इंच रखेंगे। तो यहाँ पर दोनों निशान को मिला देंगे और साथ में दो इंच का मार्जिन लेंगे। तो हमने निशान लगा दिया है। तो अब हम यहाँ पर कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हमारी कटिंग हो गई है। अब हम यहाँ पर आगे की साइड हल्की सी गहराई देंगे। ये वाला हिस्सा हमारा आगे की तरफ रहेगा। तो यहाँ पर कट लगा देंगे। तो हमारी बाजू की कटिंग हो गई है। और यहाँ पर मैंने दो पॉकेट कटिंग करी हैं। इसको फोल्ड करेंगे तो चौड़ाई हमारी सात इंच है और लंबाई चौदह इंच है। तो यहाँ पर हमारी pathani suit ki cutting हो गई है और इसकी सिलाई हम अगली वीडियो में दिखाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिल जाएगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.